मां बंगला मुखी धाम नस्दीक लंबा पिंड चौंख श्यारपुर रोड पर स्थित गुल मोहर सिटी में धाम के संस्थापक एवं संचालक नवजीत भारतवाज के ध्यक्षता में सापताहिक मां बंगला मुखी हवन यग्य करवाया गया जिसमें सबसे पहले ब्रामनों ने नवग्य पंचो पचार शोडशो पचार गौरी गनीश कुम पूजन मां बंगला मुखी जी के निबित माला जापकर मुखे जिमार राचीव चड़ा से सह परिवार पूजा अर्चना के उपरांत हवन यग्य में आहूतियां डलवाई तो वहीं इस यग्य में उपस्तित मा भगतों को आहूतियां डलवाने के बाद नवजीत भातवाज ने उपस्तित मा भगतों को कहा कि माया से उपर उठकर प्रभु के प्रती, प्रेम, श्रधा और समर्पन दिखाएं उन्होंने कहा कि धरम उनकी रक्षा करता है जो धरम का पालन करते हैं, पूरी दुनिया सत्य के कारण ही टिकी हुई है, वहीं उन्होंने कहा कि सत्य के बल पर ही प्रित्वी टिकी हुई है, सूरज तप रहे हैं वह सत्य के बल पर वाजु का संचार हो रहा है, निरंतर, हव शर्मा, विक्रांट शर्मा, गोपाल मालपानी, राघवचट्टा, समीर कपूर, अश्वनी शर्मा, संजीव शर्मा, मुकेश चौधरी, संजीव सावरिया, मुनीश शर्मा, यग्यदत, रोहित भाटिया, रौकी, पंकच, करनवर्मा, राजेश महाजन, मानव शर्मा, केश ठाकुरू बलदेव सिंग साभी लक्की सुनील जगी प्रिंस और परवीन सहत भारी संख्या में शरधालों भी मौझूत रहे वहीं आरती उपरांत प्रसाद रूपी लंगर भंडारे का भी आयोचन किया गया जानंदर से हल्चल के लिए सुरेंद्र बाबा की रिपोर् अज मा बगला मुखी ताम जोगी पे ताम बरादा सितस्थान मा बगला मुखी ताम कुल मोर सिटी जड़ा लमा में चौनक दे नजदीक स्थित है मा दे सभवे मंदर दे विच आज श्रिंखला बद सब्ताहिक हवण जगे जड़ा होंता है वो जाली रिया महामाई दीकरपा दे नाल और बहुत सारे इश्र दालों ने आके हवण जगे दे विच आउतिया डाली है अपने पाव प्रकड़ कीते मा दे चरनाच मा पिताम ब अगला मुखी ताम्च सोंवार दीपावली दे शुब अफसर विशेश हवण जगे हों जा रहे है कोई भी अपना परसनल हवण जगे करवाना चांदा है ओ आके मंदर परिसर्च या साड़े किसे सेवदार में मिल सकदा अपना नाम लिखा सकदा ता जो उदे लुडिंद समगरी दा अरेंज किता जा सके ये हवण जगे बहुत सेरे तरकसार तो शुरू हो जांगे जिड़े शाम अठ वजे तक जारी रहनगे कोई भी इस दे विच शामल हो सकदा अपना नाम लिखा सकदा बिना ना लिखाया रिजिस्ट्रेशन करवाया मुश्किल होएगा जगे शामल हो सको जगजना रहाँ